यार Factorials का आइडिया सबको होगा, और Factorials में यह भी आपको पता होगा कि है ना, नेगेटिव का इंटीजर ले लो और उसका फैक्टोरियल लोगे तो नोट डिफाइंड होता है, है ना। माइनस टू फैक्टोरियल जो है नोट डिफाइंड होता है ना, पता है ना सब लोगों को। और ये देखिए one by two factorial, one by two जो है ये एक पॉजिटिव का इंटीजर नहीं है, है ना, ये एक होल नंबर नहीं है, है ना, तो इसका फैक्टोरियल भी डिफाइन नहीं होता है ना। अपन ये जानते हैं कि होल नंबर्स के Factorials डिफाइंड होते हैं, है ना। वन अपॉन में अगर नेगेटिव इंटीजर का फैक्टोरियल लिखा हो ना, इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूं, इसकी वैल्यू जीरो होती है। क्या आपको पता था कि यार ये डिफाइन होता है और जीरो के बराबर होता है? अगर पता था तो कमेंट करके बताएं इसकी एक्सप्लेनेशन, और नहीं पता था वो भी कमेंट करके लिखें। अगले शॉर्ट में मैं इसकी एक्सप्लेनेशन देने वाला हूं।